कच्ची प्यास का मटन का कीमा बनाते हैं प्यास के फ्लेवर से भरी बहाती बहतरीन ये रेसिपी बनती है तो ये रेसिपी बनाने के लिए सब से पहले लेंगे 1 चौथाई कप तील और इसमें खड़े मसालों में डालने के लिए लेंगे आदा चम्मच काले मिर्च, एक काली बड़ी इलाईची, छे लॉंग, तीन हरी इलाईची, दो टुकड़ा है दारजीनी का साथ ही डाल लेंगे दो से तीन तेस पत्ता और खड़े मसालों को हलका सा फ्राइ कर लेते हैं करीब आधे मिनट के लिए अब इसमें डाल लेना है आदा कीलो कीमा, इसे मैंने अच्छी तरह से धोकर इसका सारा पानी ड्रेन कर लिया है कीमा डालने के बाद फ्लेम को हाई कर लेना है और कीमे को अच्छी तरह से चलाते हुए हमें पका लेना है कीमे का सारा पानी सूप जाए और अच्छा सा गुलाबी कलर इस पर चड़ जाए तब तक हम कीमे को पका लेंगे मटन कीमे का जैसे ही आप देखें कि पानी सूपने लगा है इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चमज भर कर अद्रकलेसन का पेस्ट अब अद्रकलेसन का कच्छा पन जाने तक इसे कीमे के साथ मिक्स करते हुए हमें पका लेना है करीब 1-5 मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे फिर हमें इसमें डालना है एक मीडियम साइस का टमाटर रफली चॉप किया हुआ एक चमच भर कर डाल लेते हैं कुटी हुई धनिया एक चमच भर कर डालेंगे भुना कुटा हुआ जीरा एक चमच भर कर डाल देंगे कुटी हुई तीखी लाल मिर्च एक चॉथाई चमच डालेंगे हल्दी इसे कलर बहुत अच्छा आएगा ग्रेवी का अब फिर से सारी चीजों को अच्छी तरह से mix कर लेते हैं, सारी चीजें mix हो जाए इसके बाद इसमें कीमे के हिसाब का नमक भी डाल लेते हैं, तो करीब एक चमच नमक डाल लेंगे, फिर से सारी चीजों को मिक्स करेंगे अब हमें कीमे को भूनना है मीडियम फ्लीम पर जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए तमाटर पककर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए इसके बाद हमें इसमें डालना है थोड़े से बारिक चॉप किये हुए धन्या के पत्ते अधरक के हैं थ हमें इसमें डालना है तीन से चार मीडियम साइज की प्यास थोड़े मोटे स्लाइस में कटी हुई साथ ही प्यास के डाल देंगे आधा चमच गरम-मसाले का पावडर अच्छी तरह से सारी चीजों को मिक्स कर लेंगे प्यास को लो फ्लीम पर अकीमे के साथ धक्कर पकने देंगे प्यास का अपना पानी चूटेगा और इसी में ये अच्छी तरह से नर्व मुलाएं हो जाएगी दस मिनिट बार ठकन हटा लेंगे प्यास जादे नहीं पकी है हलकी सॉफ्ट हो गई है इस टाइम पर हमें फिर से इसमें डालना है थोड़े से बारिक चॉप किये हुए धन्या के पत्ते बारिक चॉप की हुई हरी मिर्च और थोड़े से अद्रक के जूलियन्स अब मीडियम फ्लेम पर फिर से सारी चीजों को मिक्स कर लेते हैं बस एक से दो मिनिट के लिए इससे पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए फिर हम फ्लेम बंद कर देंगे तो एक अच्छी प्यास का हलके मसालों वाला बड़ी असा बहतरी इंजाइके वाला मतन कीमा बनकर रड़ी हो गया है रोटी, पराठा, दाल चावल या खिच्छी के साथ आप इस रेसिपी को सर्फ कर सकते है